Question 8। आप सभी फ्यूचर चार्टर्ड अकाउंटेंट्स का एक बार फिर से स्वागत है सवालों की आर्टिकलशिप में, विच इज़ नादर मैंडेटरी और नादर मैंडेटरी nor dummy, just do it. Okay, so चलते सीधे सवाल पे। सवाल ये है, ये सवाल है कि क्या सवाल है, ठीक है, क्वेश्चन है, डोंट कंफ्यूज। बोलता है ये पेरेंट कंपनी, पहले देखते हैं क्या पूछा है हमसे question. How should that goodwill be reflected, पूछता है गुडविल कैसे रिफ्लेक्ट होगा CFS में, एक एंटिटी है एंटिटी बी। अब डिटेल पढ़ते हैं। एक पेरेंट कंपनी ए जो ओन करती है 80%, not 100%, that means NCI है यहाँ पे 20%। बी को ओन करती है ए। एंटिटी बी अक्वायर करती है एक तीसरी कंपनी जिसका नाम है entity C, which it then wholly owns, मतलब वो 100% एक्वायर करती है और उसकी गुडविल का वैल्यू है 71 lakh on the acquisition of entity C. अब हमसे पूछता है कि इस गुडविल को कैसे हम लोग एंटिटी बी के CFS में दिखाएंगे। Should it be reflected as, अब पूछता है कि आइदर ऑफ वन बताइए। बोलता है कि 100% of goodwill with 20% then been allocated to the NCI और 80% of the goodwill that arises. अब बोल रहा है कि सवाल को समझिए, थोड़ा सा ट्रिकी है क्वेश्चन। यहाँ पे तीन पार्टीज हैं, ए बी सी। अब ये तीन पार्टीज में जो इनका इनका रिलेशन है वो यहाँ पे मैटर करेगा, क्योंकि इनके लिए जो सब्सिडी है वो ये है, तो इनके केस में यहाँ पे एनसीआई आता है, ठीक है, ओके, और इनके केस में एनसीआई नहीं आता है। हमसे सवाल क्या पूछा गया है कि एंटिटी ए के केस में क्या होगा। अगर यहाँ पे एंटिटी सी जब ये एक्वायर की तो यहाँ पे अगर ये CFS बनाएंगे तो क्या होगा। अगर मान लेते हैं आंसर में आप ये लिख सकते हैं सॉल्यूशन में कि इन द बुक्स ऑफ वो बी, दैट मीन्स हम CFS की बात कर रहे हैं, एज्यूमिंग कि वो CFS बना रहे हैं, तो इस केस में क्या होगा, ये 100% गुडविल को रिकॉग्नाइज करेंगे, ओके, अपने फाइनेंशियल स्टेटमेंट में, क्योंकि यहाँ पे कोई एनसीआई नहीं आएगा। वही रही बात जो कि क्वेश्चन में पूछा है, जो एंटिटी ए है उसके CFS में क्या होगा, तो उसके केस में जो गुडविल है वो तो 100% आएगी आएगी, और एलोकेट भी होगा एनसीआई को। जो 20% जो एलोकेशन होगा वो एनसीआई को होगा, and allocate 20% to NCI. समझ रहे बात को? एक कंपनी है जिसने 80% ओन किया हुआ है तो यहाँ पे एनसीआई है। एक कंपनी है जिसने 100% ओन किया हुआ है तो यहाँ पे एनसीआई नहीं है। तो जब ये अपनी बुक्स ऑफ अकाउंट्स बनाएगी तो यहाँ पे एनसीआई नहीं आएगा। जब ये अपने बुक्स ऑफ अकाउंट्स बनाएंगे जो कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल स्टेटमेंट है, तो क्या वहाँ पे आएगा? आंसर इज यस, वहाँ पे आएगा। ठीक है, ओके। तो यही सॉल्यूशन है, कैसे होगा, तो ये वाला ऑप्शन सही है। Reflected as 100% of the goodwill with 20% then being allocated to the NCI. Clear? और ये एग्ज़ाम प्रोबेबिलिटी इसकी क्या है, बहुत ही लो है, मतलब basically it's a true false type question, so we are not expecting, मतलब इसकी एग्ज़ाम प्रोबेबिलिटी जो है वो बहुत लो है। और ये टाइप ऑफ क्वेश्चन थोड़ा सा ट्रिकी है but easy. Okay, well done. तो मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी का तहे दिल से शुक्रिया। आप अपना और अपनों का ज़रूर ख्याल रखें। मिलते हैं अगले वीडियो में।